नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली सरकार ने आंकड़ा दिया है कि जो Bird Flu है वो करीब नौ राज्यों में स्प्रेड हो चुका है, फैल चुका है। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, bird flu in India, avian influenza confirmed across twelve states. अब ध्यान रखिएगा यहां पर ट्वेल्व स्टेट्स लिखा है, लेकिन मैं कह रहा हूं नौ स्टेट। देखिए मेरा जो आंकड़ा है नौ स्टेट्स का, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हम बात कर रहे हैं poultry जो फार्म्स होते हैं उसमें जो Bird Flu फैला है, जो पालतू होते हैं, जो चिकन्स वगैरह हो गए, तो वहां पर नौ स्टेट्स में ये फैल गया है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जो avian influenza होता है, जो ब्रॉडर टर्म है, जैसे कि माइग्रेटरी स्पीसीज हो गई, जो बर्ड हो गई, उसके अलावा जो वाइल्ड बर्ड हो गई, उन सब की अगर हम टोटल बात करें तो बारह राज्यों में ये फैला है, ऐसा बताया जा रहा है। तो एक तो इसके बारे में हम देखेंगे, लेकिन हमारे लिए इस वीडियो में जो सबसे इंपॉर्टेंट है जानना कि इसका ह्यूमंस के ऊपर क्या इंपैक्ट क्या इंपैक्ट आएगा, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा। अक्सर आप सुनते होंगे एच वन एन वन के बारे में, एच फाइव एन एट, मतलब इस तरह के बहुत सारे आपको कॉम्बिनेशन सुनने को मिलते होंगे। तो आज हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली कितने प्रकार के ये होते हैं, क्यों इतने सारे स्ट्रेन्स हमें देखने को मिलते हैं avian influenza के, मतलब एक सौ इकतीस के आसपास बताया जाता है। जैसे कि आप कोरोना वायरस के बारे में सुना होगा रिसेंटली कि लंदन में एक नया स्ट्रेन आया है, कुछ इसी प्रकार से आपको इसमें बहुत सारे स्ट्रेन देखने को मिलते हैं। लेकिन उनमें उनमें से कितने ऐसे हैं जो कि ह्यूमन को इफेक्ट करते हैं, कितने ऐसे हैं जो कि बर्ड को इफेक्ट करते हैं, इन सब के बारे में आज आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पी डी एफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ लाए आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहां पर देखते हैं दोस्तों हुआ क्या है। तो जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो, सेंट्रल Government ने फ्राइडे को ही बताया था कि bird flu in poultry birds, देखिए आप ये लिखा हुआ है poultry बर्ड्स की हम बात करें तो ये नौ राज्यों में फैला है, केरला, हरियाणा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, गुजरात, उत्तर प्रदेश और पंजाब। लेकिन जैसे क्रो हो गया, माइग्रेटरी बर्ड्स हो गए, वाइल्ड बर्ड्स हो गए, ओवरऑल अगर हम avian influenza की बात करें तो करीब बारह राज्यों में इसका असर बताया जाता है। लेकिन यहां पर अब हम समझते हैं धीरे धीरे एक बेसिक से कि होता क्या है ये। जब मैं कहता हूं इन्फ्लुएंजा, इसका अर्थ क्या है? देखो अक्सर आप सुनते होंगे फ्लू के बारे में, तो फ्लू और इन्फ्लुएंजा एक ही चीज होता है। जब मैं कहता हूं इन्फ्लुएंजा ए तो इसका मतलब ही हो गया फ्लू ए। तो फ्लू होता क्या है, इन्फ्लुएंजा क्या है? ये एक तरह का कंटेजियस वायरल इंफेक्शन है, मतलब कि एक तरह का इंफेक्शन है, किसके थ्रू होता है? वायरस के थ्रू होता है। ये क्या है? ये कंटेजियस है। कंटेजियस का मतलब है कि ये स्प्रेड हो सकता है एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में, मतलब कि बर्ड टू बर्ड यहां पर ये स्प्रेड हो सकता है, ह्यूमन टू ह्यूमन। देखिए इसके बहुत कोई केसेस तो नहीं आया है कि ह्यूमन टू ह्यूमन कितना होता है, लेकिन बर्ड टू बर्ड हमें पता है, तो इसलिए हम इसको कंटेजियस बोल सकते हैं। इसकी वजह से रेस्पिरेटरी सिस्टम में अटैक देखने को मिलता है, प्रॉब्लम देखने को मिलती है, सांस लेने में तकलीफ होती है, यही होता है इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा आपको समझ में आ गया। तो देखिए ये जो इन्फ्लुएंजा वायरस है दोस्तों, ठीक है, ये इसको मेन आप इसको तीन ग्रुप में डिवाइड कर सकते हो, तीन प्रकार के ये होते हैं। एक होता है ए, बी और सी।
Influenza A, influenza B, influenza C, और आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं फ्लू ए, फ्लू बी और फ्लू सी, एक ही चीज है ये। अब लेकिन इन तीनों में अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा जो घातक होता है, जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, वो है आपका इन्फ्लुएंजा ए। तो type A influenza can be serious and cause wide spread outbreak and disease. और आपको मैं बता दूं, इतिहास में सबसे ज्यादा अगर कोई सबसे बड़ा आउटब्रेक है, आपने रिसेंटली देखा होगा कोरोना वायरस के टाइम में काफी चर्चा हो रही थी, स्पेनिश फ्लू, वो आपका टाइप ए इन्फ्लुएंजा ही था। तो स्पेनिश फ्लू अभी तक का सबसे बड़ा, आपको याद हो तो यहां पर फैला था वायरस, जिसकी वजह से बहुत मृत्यु हुई थी स्पेन में स्पेशली। तो ये है आपका इन्फ्लुएंजा है ए। अब आपको ये समझ में आ गया तो अब देखिए इसके कई सारे स्ट्रेन हैं, ठीक है। इन्फ्लुएंजा ए के अगर आप देखोगे तो बहुत तरह के स्ट्रेन देखने को मिलते हैं, जैसे कोरोना वायरस हो गया, SARS C O V two के कई प्रकार के स्ट्रेन हैं। वैसे ही इसमें बताया जाता है कि अभी तक यहां पर जो डिटेक्ट किया गया है नेचर में एक सौ इकतीस प्रकार के आपको स्ट्रेन देखने को मिलेंगे। आप इमेजिन करो एक सौ इकतीस, मतलब आप समझ सकते हो कि कितना तेजी से ये चेंज करता होगा अपने आप को, जिसमें से अगर आप दो को छोड़ दो, दो को अगर आप छोड़ दो तो सभी ये कहीं ना कहीं बर्ड को इन्फेक्ट करते हैं। तो ये आपको याद रखना है, लगभग सभी ये जितने भी स्ट्रेन हैं आपके, ये आपका बर्ड को इंपैक्ट करते हैं, इन्फेक्ट करते हैं, और इसीलिए क्या कहा जाता है इसको, Bird Flu. अब आपको नाम समझ में आया कि Bird Flu क्यों कहते हैं और एवियन क्यों कहते हैं। एवियन का मतलब ही होता है बर्ड, समथिंग से रिलेटेड, तो इसीलिए Bird Flu इसका नाम है। और यहां पर यह सब जानकारी दी गई है Centre for Disease Control and Prevention United States के द्वारा। अब इसमें अगर आप देखोगे जो दोस्तों इन्फ्लुएंजा ए वायरस है वो दो प्रकार के प्रोटीन से बना होता है। दो प्रकार का प्रोटीन कौन सा है, एक इसको कहते हैं एच और दूसरा होता है एन। एच का मतलब है हेमा हीमाग्लूटिनिन, ठीक है, हीमाग्लूटिनिन, और एन का मतलब है न्यूरामिनिडेस, ठीक है। तो न्यूरामिनिडेस और हीमाग्लूटिनिन ये दो प्रकार के प्रोटीन से ये आपका इन्फ्लुएंजा ए वायरस बना होता है, जिसको शॉर्ट में एच और एन कहा जाता है। और इसलिए क्या होता है कि अब आप देखो एच और एन, आपको एच वाला जो है, ये एच वाला जो प्रोटीन है वो ग्यारह इसके सब प्रकार हैं, सब टाइप हैं इसके एच के, और सॉरी अठारह है, एच के अठारह टाइप्स हैं, सब टाइप हैं, और एन के आपको ग्यारह टाइप्स देखने को मिलेंगे। अब आप खुद सोचो एच के अठारह टाइप हैं, एन के ग्यारह टाइप हैं, तो इसके अलग अलग कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, जैसे एच थ्री एन टू हो गया, एन सेवन एन नाइन हो गया, और इसी को अगर आप पूरा जोड़ दोगे तो एक सौ इकतीस प्रकार के बताए जाते हैं। तो I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों इसके अलग अलग इतने प्रकार आपको सुनने को मिलता है। अब इसमें ये अगर आप टोटल देखो, ये जितने भी स्ट्रेन मैंने आपको बताए, इसमें से कुछ स्ट्रेन ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ बर्ड्स को इफेक्ट करते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ बर्ड को इन्फेक्ट करेंगे और किसी को नहीं करेगा। लेकिन कुछ इसमें से ऐसे होते हैं जो कि बर्ड को भी इन्फेक्ट करते हैं, क्योंकि दो को अगर आप छोड़ दो इसमें सारे बर्ड को इफेक्ट करते हैं। तो कुछ ऐसे होते हैं कि बर्ड को भी इन्फेक्ट करेंगे और मैमल्स को भी करेंगे। अब मैमल्स में पिग्स हो गया, डॉग हो गए, हॉर्सेज हो गए और मैमल में ह्यूमंस भी आते हैं। तो कुछ इसमें ऐसे होते हैं जो कि ह्यूमन को भी इन्फेक्ट करते हैं। अब इसका अगर हम नेचुरल होस्ट की बात करें, क्योंकि कोरोना के समय अभी तक पता नहीं चल पाया कि नेचुरल होस्ट वाइल्ड एनिमल्स ही थे, लेकिन एग्जैक्टली किसमें था नहीं पता। तो यहां पर दोस्तों बताया जाता है कि इसका जो नेचुरल होस्ट है, मतलब कि ये किसके अंदर पाए जाते हैं, ये पाए जाते हैं एक्वेटिक, वाइल्ड एक्वेटिक बर्ड्स में ये पाए जाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, very very important for my exam point of view. तो ये नेचुरल होस्ट होते हैं। तो क्या होता है कि इनके अंदर होता है लेकिन इनको कुछ होता नहीं है। मतलब ये जो वाइल्ड एक्वेटिक बर्ड्स होते हैं जिनके अंदर ये आपको अलग अलग प्रकार के स्ट्रेन्स देखने को मिलेंगे, उनको कुछ नहीं होगा। लेकिन प्रॉब्लम किसको होगी? प्रॉब्लम होगी जो poultry बर्ड्स हैं, जैसे कि चिकन हो गया, इस तरह के अगर उनको इन्फेक्ट हो गया तो वो उनकी मृत्यु होने लगती है। लेकिन जो वाइल्ड वाले बर्ड्स हैं उनको कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि वो एक तरह से नेचुरल होस्ट हैं आप कह सकते हो। अब यहां पर एक नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सबसे इंपॉर्टेंट, कि ये जो स्ट्रेन्स की मैंने आपको बात की उनमें से कितने ऐसे हैं जो कि ह्यूमन को इफेक्ट कर सकते हैं? तो बहुत कम है, मैं गिन के यहां पर आपको बता सकता हूं। तो मोस्टली क्या होता है, humans have only experienced infection by three different type of H. मतलब एच वाले मैंने आपको बताया कितने होते हैं, एच अठारह प्रकार के होते हैं, एन होते हैं कितने, ग्यारह प्रकार के। तो एच में से अगर आप देखोगे तो तीन एच जो हैं वो आपको ह्यूमन को इफेक्ट इन्फेक्ट करते हैं और दो प्रकार के जो एन है वो आपको ह्यूमन को इन्फेक्ट करते हैं। तो H one, H two, H three ये ह्यूमन को इन्फेक्ट कर सकता है और एन वन और एन टू ये ह्यूमन को इन्फेक्ट कर सकता है। तो यहां पर आप इसको अलग अलग कॉम्बिनेशन में बना सकते हो, जैसे एच वन एन वन आपने सुना होगा, एच थ्री एन टू सुना होगा। तो ये सब क्या कर सकते हैं, ये ह्यूमन को इन्फेक्ट कर सकते हैं। और क्योंकि ये ह्यूमन को अडॉप्ट कर चुके हैं, एक तरह से अडैप्ट कर चुके हैं ह्यूमन के साथ, इसके लिए क्या होता है कि इनको आपका Bird Flu ना बुलाकर ह्यूमन फ्लू भी कई बार बुलाया जाता है। तो इसको कंफ्यूज मत कर लेना, Bird Flu, ह्यूमन फ्लू लगभग सब कुछ एक ही तरह का है, लेकिन क्योंकि कुछ ऐसे होते हैं जो ह्यूमन को अच्छे से अडेप्ट कर चुके हैं इसलिए उनको ह्यूमन फ्लू बोला जाता है। लेकिन ज्यादातर ये सभी, ये जितने भी स्ट्रेन है ये सभी बर्ड को इफेक्ट करते हैं, इसलिए एवियन avian influenza, ठीक है, Bird Flu इस नाम से बुलाया जाता है। इनफैक्ट अगर हम पूरे इतिहास की बात करें उन्नीस सौ अठारह से, तो यहां पर चार मेन पैंडेमिक आपको देखने को मिलेगा। एक आया था दोस्तों H one N one Spanish flu, मैंने आपको बताया सबसे ज्यादा मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ अठारह में। फिर नाइनटीन फिफ्टी सेवन फिफ्टी एट में एशियन फ्लू, अब जहां से शुरुआत होती है बेसिकली वहीं से इसका नाम दे दिया गया एशियन फ्लू आपका H two N two. Nineteen sixty eight में हांगकांग फ्लू हो गया एच थ्री एन टू। और इसके अलावा स्वाइन फ्लू, अब देखिए ये स्वाइन जो सुअर होता है, पिग होता है, वहां से आया था दो हज़ार नौ। I am sure ये तो आप सबने देखा ही होगा, और उस समय भी मास्क मास्क वगैरह की कमी हो गई थी मार्केट के अंदर, लेकिन कोरोना वायरस जैसे नहीं हुआ था उस समय पैंडेमिक, लेकिन कंट्रोल हो गया था भारत में तो एटलीस्ट। तो दो हज़ार नौ का भी था दोस्तों। अब ये जो दो हज़ार नौ का अगर आप देखोगे ये भी एच वन एन वन है, और स्पेनिश फ्लू अगर आप देखोगे उन्नीस सौ अठारह का वो भी एच वन एन वन है। लेकिन ये वाला जो दो हज़ार नौ का है दोस्तों वो नया वर्जन था एच वन एन वन का, ठीक है, और वो स्वाइन से आया था, इसीलिए स्वाइन फ्लू के नाम से भी उसको बुलाया जाता है। ऑल्दो अब क्योंकि इनके अलग अलग नाम से बुलाया जा रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कोरोना वायरस को भी वुहान वायरस के तौर पर हम या फिर चाइना वायरस के तौर पर बुला सकते हैं, ये जाहिर सी बात है। इसके अलावा यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि what about other strain, तो ये तो आपके ह्यूमन को इन्फेक्ट करते हैं, क्या बाकी भी कोई ऐसा है जो करता है? तो देखिए टिपिकली क्या होता है कि वाइल्ड बर्ड्स हो गए, poultry हो गए, उन्हीं को इन्फेक्ट करते हैं जितने भी बाकी हैं। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं ओकेशनली क्या होता है कि ह्यूमन को इन्फेक्ट कर जाता है, जैसे एच फाइव एन वन का स्ट्रेन हो गया, ये ये कभी कभी इन्फेक्ट कर जाता है और कई कई सैकड़ों मृत्यु हो चुकी हैं इसकी वजह से नाइनटीन नाइंटी सेवन के बाद, लेकिन कभी कभी ये आता रहता है, ठीक है, लेकिन बहुत ज्यादा एज सच होता नहीं और ह्यूमन टू ह्यूमन भी इसका ट्रांसमिशन एज सच देखने को नहीं मिला। I hope कि यहां तक आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। लास्ट में जाने से पहले मैं आपसे एक और क्वेश्चन आपके मन में आ सकता है कि ये जो Bird Flu है, ये जो avian influenza की हमने बात की टाइप ए, इसके इतने ज्यादा स्ट्रेन है ही क्यों, मतलब इतने सारे स्ट्रेन इसके कैसे हो गए? तो इसका भी कारण है दोस्तों। इसका कारण ये होता है क्योंकि यहां पर आप, आप देख सकते हो कि इसका जो आर एन ए है, आर एन ए है इसका जो, वो अलग अलग ये सेगमेंटेड जीनोम से बना है। बेसिकली एट सेपरेट स्ट्रैंड्स हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप यहां पिक्चर में देख सकते हो ये आर एन ए है और ये डी एन ए है। तो ये ये स्ट्रैंड है आपका, एक सिंगल स्ट्रैंड से ये बना होता है। तो यहां पर क्या है, इसको अलग अलग सेपरेट एट एट स्ट्रैंड्स इसके देखने को मिलेंगे, ये वाले जो आर एन ए वायरस के। इसकी वजह से क्या होता है कि जब कॉपी होता है ये मिस्टेक कर जाता है। जैसे कोरोना वायरस के टाइम में भी हमने क्या देखा कि कॉपी करते समय यहां पर क्या हो गया, मिस्टेक हो गया, कुछ म्यूटेशंस में एरर आ गई, इसकी वजह से यहां पर दूसरा इसका स्ट्रेन हो गया। तो इसमें क्या होता है, इतना ज्यादा स्ट्रेन इसीलिए है क्योंकि इसके एट सेपरेट स्ट्रैंड्स हमें देखने को मिलते हैं और कॉपिंग करते समय मुश्किल हो जाती है। और इसीलिए अक्सर आप देखते होंगे इसका जो वैक्सीन होता है, फ्लू वैक्सीन जिसको हम कहते हैं, वो रेगुलरली हमें अपडेट करना पड़ता है। दूसरा एक और कारण है कि यहां पर जैसे कि आप देख सकते हो जब किसी सेल के अंदर ये इन्फेक्ट करता है उस समय क्या होता है कि इसके जो जीन्स हैं वो मिक्सअप हो जाते हैं। जैसे कि आप एक तरह से इसको वायरल वर्जन ऑफ सेक्स कह सकते हो, ठीक है, इसका वायरस का एक तरह से सेक्स है, उसके वर्जन टाइप का आप कह सकते हो, जिसको हम रिसॉर्टमेंट कहते हैं। तो ये सारे कारण हैं जिसकी वजह से बहुत सारे स्ट्रेन हो जाते हैं। और लास्ट में यहां पर जाने से पहले एक और चीज है कि अभी प्रेजेंट में भारत के अंदर किस प्रकार का स्ट्रेन हमें देखने को मिलता है। तो मैं आपको बता दूं कि अभी तक यहां पर जो राज्य में बताया गया है ज्यादातर एच फाइव एन एट वाला जो स्ट्रेन है ये देखने को मिलता है। And let me tell you कि ये ह्यूमन को इन्फेक्ट नहीं करता है, ह्यूमन को इन्फेक्ट नहीं करता है, इसीलिए यहां पर ऐसा कोई बहुत ज्यादा चिंता की बात नहीं है। ऑल्दो यहां पर अगर आप देखोगे जो हिमाचल के अंदर शुरुआत हुआ था पौंग लेक के पास, कई सारे जो बर्ड्स हैं वो मारे पाए गए थे, जो जो वाइल्ड बर्ड्स थे वो मरे हुए पाए गए थे। तो एच फाइव एन वन ये ह्यूमन को इन्फेक्ट कर सकता है, लेकिन अभी के लिए यहां पर जो अथॉरिटीज हैं उन्होंने कहा है कि ये अब जा चुका है, इससे हमें डरने की आवश्यकता नहीं है, इसको हमने कंटेन कर दिया है। तो ऐसा भारत में ऐसा इतनी कोई चिंता की बात नहीं है, लेकिन इसको कहीं ना कहीं रोकना पड़ेगा कि यह हद से ज्यादा ना गुजर जाए। एंड किसी अलग प्रकार का ये स्ट्रेन ना ले ले, क्योंकि आपको पता है जैसे मैंने बताया कि जब ये दूसरा स्ट्रेन लेगा और ह्यूमन को अगर इन्फेक्ट कर गया तो बहुत बड़ी एक तरह से तबाही आ सकती है, लेकिन चांसेस कम है। जाने से पहले क्योंकि हमने डी एन ए और आर एन ए की बात की तो यहां पर चार स्टेटमेंट है, आपको बताना है कौन सा सही नहीं है। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसको ध्यान से एक एक करके पढ़िएगा और बताइए कौन सा करेक्ट नहीं है, या फिर आपको बताना है कि क्या तीनों ही करेक्ट हैं। इसका जो राइट आंसर है मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.